स्वागत है सरकारी स्लवस में बड़ा ही छोटा वीडियो और बड़ा ही इंपोर्टेंट वीडियो होने वाला है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Institute of Foreign Trade Indian Institute of Foreign Trade के नाम से जाना जाता है आप लोग इसे प्यार से कहते होंगे IIFT के नाम से भी से जाना जाता है तो इसकी जो है एक IB International Business के में अगर आप MBA करना चाते हो तो इसके लिए यह सारी मूलभूत जो बाते हैं वो मैं इसमें बताना चाता हूँ क्योंकि IFT की यह Management का School है जिसे IEMS वगेरा होते हैं इसके दो Campus है एक तो MBA के जो Management के course कराता है उसमें एक इनका प्रमुक है कि International Business क्योंकि IFT का नाम ही International Type का है तो इसमें जो अंतर राष्टी Business व्यापार होता क्योंकि अब जो जो जमाना Modern हो गया है हलांकि पुराने जमाने में भी अंतर देसी व्यापार हुआ करते थे तो आज की जमाने में तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया अगर एक किसी एक देस की एकोनोमी डाउन जाती तो दूसरे देस पर भी उसके जो हैना हल चल मच जाती है इसमें हर साल करीब करीब 280 पिछले साल लिए गए थे बच्चे तो यह समझे यह बच्चों आप 280 मानके चलो तो 500 और मानलो या फिर कितने करो तो करीब करीब वही 550 के आसपास बच्चों की हर साल जो है ना इसमें वेकर्चिय आति बच्चे इसमें जाते हैं और अपना MBA का प के लिए तो उससे थोड़ा से कम लेकिन अच्छा एक कमडिशन आपको मिलने वाला है ठीक है तो यह बात इसकी हो गई तो दो साल का आपका प्रोग्राम होता है फुल टाइम का प्रोग्राम इसमें होता है अब देखें इलिजबिल्टी क्या है मैं सिर्फ यहां पर जो अपन इसमें फॉर्म भर सकते हो और इसमें एक सबसे बड़ी बात बताओं कि कोई एज लिमिट इसमें नहीं है तो आपकी कितनी भी उमर क्यों आओ आप इसमें फॉर्म भर सकते हो ठीक है यह सबसे इंपोर्टन चीज हो गई इसके बाद जो बात आती है आप जो एना अगर सिलेक्षिन प्रोसिज़र के इस तरह का उता है तो देह किस प सबसे पहले एक रिटैन एक्ज़ाम होगा रिटैन एक जब इसमेडि एक होगे इंटर्वी होगा तो यह आपका से इसमें फॉर्म भर सकते हैं और आपका रिटैन एम दिसमर में होने वाला है December में written exam के बाद आपको जल्द ही GD वगेरा interview के लिए बुलाए दिया जाता है और अगली साल जैसे कि अभी क्या चलना है अभी चलना है September ठीक है September चलना है आपके form आगए September में आपका December में exam होगा इसी साल और अगली साल July से आपका session सुरूँ हो जाएगा जितने भी भारत में बड़े exam होते हैं जिसे UGC, NET वगेरा हो गए IIT वगेरा हो गए तो इनमें जो भी बच्चों का selection होता है वो NTA करती है यह एक agency है जो exam conduct वगेरा कराती है ठीक है और आपके जो written exam है वो आलोवर इंडिया होंगे आप यहाँ से देख सकते हो written test, origin, aim, दावा, देलाबर तो मतलब भारत की कोई ही side, कोई लखनव, मुंबई, नागपुर कोई भी जो एक अच्छी city है सब इसमें समलित हो जाती है जो आपके GD वगेरा है वो कहा होंगे आपके middle of February में क्योंकि December में written exam होगा और last December तक आपका result आएगा तो January, February के आसपास जो है ना fourth week of January in middle of February आपके बैंगलोर में, चन्नाई में, डेली में हैदरवाद में, कोलकाता में, लखनू में मुंबई में, इतनी जगाओं पर आपके interview और GD conduct कराए जाएंगे ठीक है, तो यह चीज हो गई अब यह foreigners के लिए तो हम यहाँ पर इसकी बात नहीं करेंगे, हम थोड़ा सा आँगे बढ़ाते हैं देखिए, आपकी जो fees लगती है, ठीक है, परनेम के आपकी कितनी fees लगने वाली, जनरल और OBC के candidate को 7,60,000 रुपए पर इनम की fees यहाँ पर है ठीक है, और जो SCST फिचली हैंडेव कैटेगरी के उन्हें 3,50,000 रुपए पर इनम की fees है यहाँ पर foreign national की यहाँ पर आप बात नहीं करेंगे ठीक है यह बात अठा दी, तो यहाँ से हमने fees की बात कर दी, देखिए मैं आपको बता दूँ कि कई सारे बच्चे हो सकते हैं जिनके पास इतनी fees नहीं है, 7,50,000 रुपए fees पे नहीं कर सकते हैं तो अगर आप एक बार select हो जाते हैं इसका exam, GDA, सब कुछ निकाल लेते हैं तो कई सारे जो आपको पैसे देने के लिए हमेसा त्यार रहती है आपको उसके लिए कोई संकार अपने दिमाग में नहीं रखनी है कि इतनी ज़्यादा fees है हम पे कैसे करेंगे, ठीक है तो इसकी कोई बात नहीं, अगर आप exam निकाल लेते हैं तो सैकड़ों हजारों संस्था हैं यहीं जो आपको तुरंट पैसे आपको यह सारी चाहिए मोहया हो जाएंगे फिर आपको करीब-करीब इतनी ही आपको scholarship भी वहां से मिल जाती है जो बड़े institute होते हैं आपको scholarship भी प्रवाइड कराते है तो कुछ जादा आपका इसमें नहीं लगने वाला है अब देखिए important dates के बारे मैं आपको बता दूँ यह जो है न अब यह पहले जुलाई में form आ जाते हैं इस बारे इन्होंने late निकाला है तो मैं आपको यहां से बताता हूँ September में आपके आएंगे form December में आपका होगा written exam ठीक है और January and February में आपका ठीक है आपका होगा GD and interview और इसके बाद आपका next year जुलाई से आपका session सुरू हो जाएगा यह इसका कुछ procedure है जो मैंने आपको बता दिया अब हम थोड़ा से से हटाते हैं अब आपका pattern of admission मतलब exam pattern के बारे में थोड़ा सा आपको बता देते हैं इसमें आपका जो written exam होगा वो cat के ही syllabus होता है करीब-करीब जो cat का syllabus होता है वह यह आपका इसमें भी syllabus होता है आप यहां से देख सकते हैं क्या कहाता है English Comprehension, General Knowledge and General Awareness, Logical Reasoning and Quantity and Assist तो same syllabus आपका cat के syllabus है और आपका जो एक जहां वो सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजी मात्यम होगा और आपका दो घंटे का time मिलने वाला है यह इसकी कुछ मुख बाते थी जो मैंने आपको यहां से बता दी तो उमीद करता हूँ इसकी जो मोटी मोटी चीज़े है वो मैं सारी के सारी मैंने आपको बता दी है जो है ना आपके इस IB अगर आप IB में करना चाहते हो MBA तो आपके लिए सारी मोटी वाते मैंने बता दी IIFT के लिए जो भी चाहिए जरूरी हो सकती थी तो अगर आप इस वर्स ही करने के चुगे तो आप form डाल सकते हो इसके लिए मैंने separate video बना चुका हूँ और इसका detail slavers देखने के लिए आप जा सकते हो सरकारी slavers.com पर वहाँ पर आपको detail slavers मिल जाएगा तो इस वीडियो में बस इतना रखना चाहेंगे कुछ और आगर जानना पूछना चाहते हो you can comment below the video हम आप समिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए वन्दे मात्रम